नए साल के पहले दिन जहाँ एक और सारी दुनिया जश्ट मनाने में जुटी हुई है, वहीं फरीदाबाद के नगर निगम के करमचारियों ने सरकार के विरोध में प्रदर्शन किया. निगम के हिए करमचारी कच्छे करमचारीों को पक्का करने, ठेका प्रथा को बंद करने और चाइना की इको Yinko Green Company को हचाने की मांग को लेकर पिछले 25 दिनों से धरने पर बैठे है करमचारीों ने आज निगम कार्यालले से नीलम चौक तक विरोधップरदर्शन किया करमचारियों के मताबिक 2014 के घोशना पत्र में बीजेपी ने यह कहा था कि कच्छे करमचारियों को पक्का किया जाएगा पर सरकार अपने वादे से पलट रही है नए साल के पहले दिन जहां लोग जशन मनाने में जुटे थे वही नगर निगम के करमचारियों ने आज विरोध प्रदर्शिन किया करमचारियों की माने तो वो पिछले कई सालों से कच्छे करमचारियों को पक्का करने की मांग कर रहे हैं की कोड़ा उठाने का थेका देकर करोड़ों रुपे कमाने का मौका दिया है। उनकी माने तो सरकार के इस कदम से वालमी की समाज के हजारों लोग बेरोजगार हुए है। और हमारी मांग है कि नगर निगम में जो वर्षों से लगे हैं आउट्सोर्सिंग वन पर करमचारी उनको नगर निगम के रॉल पर आउट्सोर्सिंग टू में किया जाए। तो निश्चित तोर पर नगर निगम के करमचारी पूरे फरिदाबाद शहर के अंदर कली में महले में जाकर के आंदोलन कर रहे हैं। और आज नव वर्ष के मौके पर जहां परदेश के सभी लोग नव वर्ष के मौके पर एक दूसरे को बधाईयां दे रहे हैं। खुशियां अपने गरों में मना रहे हैं। सरकार और उसके प्रतिनी धी भी इसकारिये पर जुटे हुए हैं। लेकिन नगर निगम के ये गरीब करमचारी पिछले लंबे टाइम से जो अंदोलन कर रहे हैं। आज नव वर्ष के मौके पर भी सरकों पर उतर करके सरकार हाई हाई के नारे लगा रहे हैं।